या पर प्रोब्लम दे रुखिए, the value of s is equal to sine pi by 8 की पावर 4 plus sine 3 pi by 8 की पावर 4 plus sine 5 pi by 8 की पावर 4 plus sine 7 pi by 8 की पावर 4, तो देखे, इसको कैसे कर सकता है? तो यह problem थी, आपको पता, sine theta is equal to sine pi minus theta होता है, जैसे कि sine 30 degree की value, sine 150 degree की equal होती है, यह आप sine के graph से देख सकता है, easily. तो वैसी जो, यह sine 5 pi by 8 है, 5 minus 5 pi by 8 लिकेंगे, तो sine 3 pi by 8 आजाएगा, और sine 7 pi by 8 को, pi minus 7 pi by 8 लिकेंगे, तो sine 7 pi by 8 आजाएगा, तो यहाँ पर यहाँ आने के बाद, एक तो यह 5 by 8 कितम थी, यह 7 pi by 8 को, sin pi by 8 लिक सकता है, तो इसकी पावर भी 4 हो जाएगी, यह 3 pi by 8 लिक सकता है, तो यह दोनों 2 times हो जाएगे, तो यहाँ पर इसको मैंने ऐसे लिख दिया, अब जो sine pi by 8 के पावर 4 हो, उसको मैं sine pi by 8 के square का whole square लिक सकता हूँ, और यहाँ साब देख सकते हैं, यह कुछ फोर्मूला है, cos 2 angle के वो है, cos 2x को cos square x minus sine square x लेख सकता है, cos 2x is equal to 1 minus 2 sine square x भी होता है, cos 2x को 2 cos square x minus 1 भी लेख सकता है, cos 2x को 1 minus sine square x divided by 1 plus sine square x भी लेख सकता है, यह आपने पढ़ा होगा, तो अभी हसे मैं sine square x के वाल लिख नहीं पावर लों, तो क्या हो जाएगे, वो 1 minus cos 2x by 2, अभी यह एक cos 2x value 5 by 4 होगी, तो इसको मैंने यहां पर ऐसे लिख लेख सकता है, cos 5 by 4 की वाली 1 by root 2 होती है, आपको पता ही है, तो यहां पर 1 by 4 को तुमने भार ले लिया और इसको 1 minus 1 by root 2 को home square लेख सकता है, वैसे ही sine 3 by 8 के लिए करेंगी, तो यहां पर x की value 2x की 3 by 4 हो जाएगे, cos 3 by 4 क value minus 1 by root 2 होती है, तो यहां पर same equation बनेगी, बस यहां पर 3 by 4 आजाएगा, जो कि तो minus minus multiply होगे, plus का 1 by root 2 आजाएगा, और जब आप इन दोनों को add करेंगे, और उसको 2 से multiply करेंगे, तो simply 3 by 2 आजाएगा, आपके पास आप यह थोड़ी से calculation करके देख लेजेए, तो basically क्याता है हमने इन दोनों quantity को convert किया, फिर हमने यह आप पर basically cos2x को formula लगाया, और जुन चीजों की value हमको पता रहती है, जैसे pi by 4, pi by 2, 3 pi by 4, something like that, तो उन चीजों का value यूज करके, हमने इसको simply calculate कर लिए,